नमस्कार दोस्तों आज हम फिलर्स और प्रस्पीच पर कुछ प्रस्ण के साथ आप लोगों के सामने उपस्चित हुए हैं पिछले दो कलास में मैंने शिमली, मेटाफोर, परसोनिफिकेशन, एलिक्ट्रेशन, हाइपर बोले, एकोस्ट्रोफी के बारे में बता रहा था आज इन्हीं फिगर्स और स्पीच पर बेस्ड कुछ प्रस्ण आपके सामने है आप इनका आंसर देने का फ़रियत में करीए यह कौन सा फिगर्स और स्पीच हुआ है, यहां देख रहे हैं, लाइफ इस नोटे बेड़ आफ रोगे, लाइफ आराम की बस्तू नहीं है, जिंदगी जो है आराम की बस्तू नहीं है, इसमें लाइफ को डारेक्ट इंप्लीड किया गया है, यह आपका मेटाफोर हुआ फिगर्स और स्पीच प्रस्मद दो, क्वोश्चन नमबर टू में देखिए, बॉस्टन बेक्ड बिंज अब इसका जवाब देजे, बॉस्टन बेक्ड बिंज अब देखिए हां, इसमें बी कॉंसोनेंट साउंड का रिपिटेशन हुआ है, बॉस्टन बेक्ड बिंज यह आपका इसमें देखिए सिमिली मेटाफोर है, परसोनिफिकेशन है, एलिक्ट्रेशन है, हाइपर बोले, एपोस्ट्रोफी तेलावत आईए, यह आपका एलिक्ट्रेशन हुआ यानि रिपिटेशन ओफ इनिस्यल कॉंसोनेंट साउंड इसमें कॉंसोनेंट साउंड का जो है बार-बार रिपिटेशन हुआ, अतर यह आपका एलिक्ट्रेशन हुआ एलिक्ट्रेशन चलिए, कुश्चन नमट तीन लेव्स आर डांसिंग इस सेंटेंज में कौन सा फीगर्स ओफ आस्पीच आया लेव्स आर डांसिंग, देखिए, पत्ती नाच रहे हैं आप जड़ा यह बताईए कि इसमें जो है पत्ता क्या है लेव्स ने हीमन है ने हीमन को यहां हीमन के जैसा बतलाया जा रहा है यह आपका कौन सा फीगर्स ओपस पीच हुआ? इसमें से देखिए, बॉक्स में दिया हुआ है जड़ून करके बताईए इसमें से यह आपका लेव्स आर डांसिंग परसोनिक्सिकेशन यह आपका परसोनिक्सिकेशन हो गया इसमें नन हीमन को हीमन बिंग के जैसा दिखलाया जा रहा है अतर, नमबर तीन यह आपका परसोनिक्सिकेशन फिगर ऑफ़ स्पीच हुआ बहुत अच्छा चलिए नेक्स्ट कुश्टन में हम चल रहा हैं नमबर फूर इस पें रन्स आम ड़ पेपर इसका जवाब लिग है तो बता दे this pen runs on the paper यह कलम पेपर पर दौर रही है दौरती है यहां देखिए pen non-human non-human है और इसको दिखा जागा runs on the paper यहां pen को personified किया गया है यह कलम पेपर पर दौरती है यह भी आपका personification ही हुआ चलिए personification question no.5 में देखिए रहा we wanted warm weather we wanted warm weather यहां w www repetition of initial consonant sound इसमें initial consonant sound जो है बार बार repeat हो रहा है यह आपका कौन सा figure of a speech होगा देखिए ज़रा उपर भी दिया हुआ है question no.2 में alliteration है यह भी आपका alliteration ही होगा alliteration चलिए अगला सवाल है आपका Milton you should be living at the shower देखिए इसका ज़रा आप देखिए Milton X का में समार्प you should be living at the shower यहां देखिए you का स्पेलिंग T-H-O-U poem में जब हम पढ़ते हैं you का इस तरह से पहले स्पेलिंग हुआ खरता था यह देखिए सूड है जब S-H-O-U-L-D-S-T should जो अगचे नोकल के U-Y-O-U और should का स्पेलिंग यहां तक रोगा लेकिन यह poem का एक पंपी है इस लिए इस तरह से लिथा गया है Milton you should be living at this hour अब देखिए यहां यह यहां सम्भोधन Milton को सम्भोधित किया गया Milton आपको इस घरी जिरित होना चाहिए सम्भोधन हो गया अब देखिए यह आपका Apostrophe Apostrophe यहां लिख दें हम Apostrophe Apostrophe यह आपका Apostrophe होगा यह आपका Metaphor Boston Back Bain Salatration Lips are dancing Personification This pen runs on the paper Personification Will Wanted Verb Weather An iteration चरिए Next 6 Milton You Should Be Living At This Hour Apostrophe अबला सवाल आपके लिए है Question No.7 Floods of Tears Flow is down Around हर चीज़ यह जरा बताये कौन सा figure of a speech होगा देखिए पिछले क्लास में मैंने बताया था किसी चीज को बढ़ा चड़ा करके बतलाना Human किरियत करने के लिए Drastic Emotional Appeal के लिए Hyperbola आता है यह देखिए Clurts of Tears Flow is down हर चीज़ यह आपका Hyperbola है Hyperbola Figure of a speech I have told you million times मैंने आपको million times बतलाया देखिए यह कौन सा figure of a speech बन रहा है इस sentence में I have told you million times देखिए इसमें human create किया गया है Million times Many times यह भी आपका Hyperbola होगा चलिए Next स्वाल है Nine numbers He built a big boat He built a big boat Built big boat B consonant sound का repetition हो रहा है अब देखिए इसमें यह आपका कौन सा figure of a speech बन रहा है Eletration Eletration Repetition of initial consonant sound यह आपका Eletration हो गया Eletration चलिए लास्ट सा है See is as beautiful as a rose See is as beautiful as a rose वह रोज के समान यानि गुलाग के समान सुन्दर है इसमें भी Comparison आया लेकिन Direct Implement इसको नहीं किया गया है इसमें Likeness को दिखला है इसमें Common जो ऐसी And rose में Common आपका यह Beautiful आपका यह As beautiful as a rose इसका आंसर दिजिए एक box में लिखा हुआ है तिना ढून करके बताएं कौन सा figure of a speeches में आ रहा है यह आपका सिमिली आए इसको हम सिमिली कहेंगे सिमिली बहुत अच्छा आप सब ने इसका सही सही जवाब दिया है इसके लिए धन्यवाल नेक्स्ट अगले कलास में फिर देखते हैं और हमको नहीं लगता है कि यह जो है इससे ज़्यादा आप लोगों को जरुरत होगी मुखे जो था इसमें वो मैंने बता दिया है पीजे चात्रो आज मैंने सरका वीडियो देखा फिर अब स्पीच पे बहुत ही अच्छा है इसके लिए इतना काफी है अगर आप इस तीन वीडियो का संस्वरम अच्छे से कर लेते हैं सर ने बहुत ही अच्छे तरह से फिकर सबस्पीच को डिफाइन किया है यहां पर समझाया है और इतना आप लोगों के लिए काफी है मुझे लगता है कि इस टॉपिक पर आप लोगों को मांक्स अच्छे तरीके से मिल सकता है तो आप इसको अच्छे से देखा किजिए धन्यवादी